देश में पहले उट का दूद बिका और इसकी डेरी गुजरात ने खुली उसके बाद अब भारत में गधी का दूद बेचने की तैयारी चल रही है जी हाँ, गाय, भैस, बकरी, आउट के दूद का सेवन किया ही होगा या दूसरे के मुझ से सुना ही होगा लेकिन देश में पहली बार गधी के दूद की भी डेरी खुलने जारी और सबसची बात तो यह है कि गधी का दूद शरीर का इम्म्यून सिस्टम ठीक करने में भी काफी एहम भूमिका नभाता है देश में पहली बार राश्ट्रे अश्वा नुसंधान केंद्र हिसार में हलारी नसल की गधी के दूद की डेरी शुरू होने जारी इसके लिए NRCE ने दस हलारी नसल की गधीयों को पहले ही अपने यहां मंगा लिया जिनकी मौजूदा समय में ब्रीडिंग की जारी ब्रीडिंग के बाद ही डेरी का काम जल्द शुरू कर दिया जाएगा डॉक्तरों की माने तो गुजरात की हलारी नसल की गधी का दूद और शुदियों का खजाना माना जाता है इस नसल की गधे का दूद बाजार में 2000 से लेकर 7000 रुपे लीटर तक में बिकता है इसे कैंसर, मुटापा, एलर्जी जैसी बड़ी बीमारियों से लड़ने की शम्ता विकसित होती इसे ब्यूटी प्रोड़क्ट भी बनाए जाते हैं जो काफी महेंगे होते हैं डेरी शुरू करने के लिए NRC हिसार के केंद्रिय भैस अनुसंधान केंद्र और करनाल के National Dairy Research Institute के वैग्यानिकों की मदद भी ली जारी इस प्रोजेक्ट पर काम कर रहे NRC के वैग्यानिक की माने तो कई बार गाय या भैस के दूद से छोटे बच्चों को अलर्जी हो जाती मगर हलारी नसल की गधी के दूद से कभी अलर्जी नहीं होती इसके दूद में Antioxidant, Anti-Aging तत्व पाय जाते हैं जो शरीर में कई गंफीर बीमारियों से लड़ने की शमता विकसित करते हैं गधी के दूद पर शोट का काम NRC के पूर्फ डारेक्टर कर रहे हैं NRC के डॉक्टरों की माने तो इस दूद में नाम मात्र का फैट होता है तो आप समझ लीजिए कि बहुत जड़ आपको गधी का दूद मार्केट में मिलने वाला है